हेलो मेरे CA Foundation के बच्चों, बच्चों का बहुत सारा सवाल आ रहा था। कुछ बच्चे लोग इस बार सितंबर 2024 में exam दे रहे हैं और बच्चे डरे हुए हैं। सब ये पूछ रहे हैं कि भैया इस बार क्या पेपर डिफिकल्ट आएगा? भैया ऐसा खबर आ रहा है कि पहला वाला जो पेपर आया था, मतलब जो न्यू सिलेबस हो गया है उसे पहला पेपर जो आया था वो काफी लेंदी भी था और कुछ कुछ डिफिकल्ट था। तो इस बार कैसा पेपर आएगा? क्या इस बार भी डिफिकल्ट आएगा? इंटरमीडिएट का पेपर जो है उसका तो खबर है भैया थोड़ा वो डिफिकल्ट आ रहा है, तो क्या फाउंडेशन में भी ऐसे ही करेगा न्यू सिलेबस में हमारे साथ? मैं समझ रहा हूं आपके अंदर बहुत सारा डाउट्स आ रहा है, तो एक एक करके डाउट क्लियर करते हैं। देखो क्या पेपर डिफिकल्ट आएगा? देखो पेपर डिफिकल्ट किसको बोलते हैं? देखो दो चीज होता है, या तो पढ़ के नहीं गए तो सारा ही डिफिकल्ट है, पढ़ के गए तो उसके बाद क्या, तो डिफिकल्ट किसको बोलेंगे? क्या कर रहा है आजकल इंस्टीट्यूट बहुत चालू हो गया है। आप ठीक से अगर देखना, जो अभी पास्ट पेपर गया उसके एनालिसिस करके मैं अगर बताऊं, पहले जो क्वेश्चन मान ले 15 मार्क्स का देता था ना इंस्टीट्यूट बड़ा क्वेश्चन, अब वही सारा क्वेश्चन 12 मार्क्स करके दे रहा है। बात समझना। तो इससे होता क्या है कि अब अगर 15 की जगह 12 दे तो 3 मार्क्स इंस्टीट्यूट के पास और बच गया और एक क्वेश्चन डालने के लिए। ऐसे इंस्टीट्यूट जो क्वेश्चन मान लो पहले 10 मार्क्स का देता था या 8 मार्क्स का दे रहा था, अब उसको आजकल अब 6 मार्क्स में दे रहा है। तो इससे क्या हो गया कि इंस्टीट्यूट के पास एक्स्ट्रा मार्क्स हो गया, तो उसको भरने के लिए इंस्टीट्यूट एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाल रहा है। अब वो डालने की वजह से क्या होता है कि क्वेश्चन पेपर का लेंथ बहुत बड़ा हो जाता है। नाउ अब ये जो पेपर बन के आता है बच्चों को डिफिकल्ट लगने लग जाता है। क्यों? क्योंकि बच्चा नॉर्मल स्पीड के हिसाब से पढ़ाई करके गया है और नॉर्मल स्पीड के हिसाब से पढ़ाई करके गया तो पेपर जब लिखने जाता है तो बच्चा का पेपर 60-70 मार्क्स के ऊपर वो अटेम्प्ट ही नहीं ले पाता है, पेपर ही छूट जाता है। और अगर पेपर ही छूट जाएगा तो पेपर डिफिकल्ट ही हुआ ना, राइट? मेरे को पता यही तकलीफ हो रहा है। तो यस, क्या पेपर डिफिकल्ट आएगा? तो मैं एकदम क्लियरली बोल सकता हूं कि यस, इंस्टीट्यूट जो पैटर्न में आ रहा है तो आपके हिसाब से ये पेपर डिफिकल्ट होगा, किंतु मैं अगर वर्ड में बोलूं, मेरे वर्ड्स में, तो now the papers are going to be very lengthy. Lengthy नहीं बोला मैंने, इस बार का पेपर बहुत लेंदी आने का आसार है। स्पेशली मैं बताता हूं आपका जो ACCOUNTS का पेपर आएगा ना और मैथ्स का पेपर आएगा ना, ये दोनों इस बार मेरे ख्याल से टारगेट में है, जो कि बहुत ज्यादा लेंदी आने वाला है। लेंदी नहीं, बहुत लेंदी आने वाला है, समझ रहे हो ना? तो भैया इसे इससे इससे लड़ेंगे कैसे भैया? अब अब डिमोरलाइज नहीं होना, लड़ना है ना भाई कि छोड़ देना है। अगर बॉलर बॉल कर दिया तो एज अ बैट्समैन तो क्या तुम आउट ही हो जाओगे? अरे भाई पहले रोहित शर्मा थोड़ा बहुत क्रिकेट देखते हो तो बाउंसर में तकलीफ होता था, वही रोहित शर्मा अपने आप को ठीक कर लिया तो हर बाउंसर में छक्का मारा ना, तो तुमको भी वही करना है। तो भैया क्या करना पड़ेगा स्पीड बढ़ाने का? बच्चे एक ही तरीका, राइटिंग प्रैक्टिस। यस भैया सबको ही बोलता है, अरे रुक तो सही, सुन तो सही, ध्यान से सुन। राइटिंग प्रैक्टिस मतलब करना क्या है, आप exam के पहले हर एक हर एक जितना भी आपका सब्जेक्ट्स है ना, सबका मेरा मानो तो मिनिमम थ्री से थ्री टू फाइव एमटीपीज और प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करो। मतलब एमटीपी और प्रीवियस क्वेश्चन मिला के कम से कम पाँच तो मतलब तीन में कम ही बोल रहा हूँ एक्चुअली पाँच पेपर आपको सॉल्व करने का कोशिश करना पड़ेगा। और घड़ी लेके, मान ले ACCOUNTS पेपर सॉल्व कर रहा है तो तीन घंटा का अलार्म लगा के करेगा, तीन घंटा के अंदर फिनिश करना है। अगर आप कोई एमसीक्यू पेपर जैसे इकोनॉमिक्स और मैथ्स है वो कर रहे हो तो दो घंटे के अंदर फिनिश करने का टारगेट रखना है। मेरा बात समझ पा रहे हो मुन्ना? यस। अगर आप छह पेपर उतार पाओ तो हो जाएगा। भैया ये छह पेपर कैसे करेंगे? भैया इसका स्ट्रेटेजी वीडियो मेरा आपको मिल जाएगा, मैंने वो लास्ट फिफ्टी डेज स्ट्रेटेजी बोल के डाला था, तो वो फॉलो कर लो, तो उसके अंदर आपको ना दिख जाएगा कि भैया कैसे ये काम किया जा सकता है कि छह ठो टोटल छह, मतलब previous year questions plus MTP मिला के छह पेपर कैसे लिखा जाएगा। जब आप ये बार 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 लिखोगे ना तो आपका हैंड स्ट्रेन हो जाएगा मुन्ना, हैंड स्ट्रेन हो जाएगा। किसके लिए भैया? exam के पेपर को कंप्लीट करने के लिए। और अगर आप ये काम करके नहीं जा रहे हैं तो भरोसा रखें कि आप पेपर नहीं लिख पाएँगे, कंप्लीट कर नहीं पाएँगे। लिख के रख लो सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में ही पेपर हो पाएगा, क्योंकि जो लेंथ आगे आ रहा है पेपर का वो ऐसे ही होगा। आपको आएगा सब कुछ, ऐसा नहीं, नहीं आता, आपने मेहनत की, आपको सारा कॉन्सेप्ट आता है, कौन बोला आपको नहीं आता, आपको आएगा सब कुछ, किंतु क्योंकि स्पीड नहीं रहेगा तो आप उसे कंप्लीट नहीं कर पाओगे। तो आज भी स्पीड का जमाना, आपको भी तो सब कुछ स्पीड में चाहिए होता, तो इंस्टीट्यूट भी वही चीज स्पीड मांग रहा है। अरे भैया प्रैक्टिकल लाइफ में जाओगे तो भैया जो आपका जो एम्प्लॉयर रहेगा वो आपसे चाहेगा कि आप सारा चीज स्पीड में दो। आप भी मांगते हो ना, एक ऑर्डर करते हो भैया पंद्रह मिनट पहुँच जाए घर में बस खाना, बीस मिनट पहुँच जाए, तो आपका एम्प्लॉयर भी वही चाहेगा। तो इंस्टीट्यूट भी आपको वैसे रेडी कर रहा है कि आप स्पीड में काम करना सीख जाओ। तो भैया अगर आपको इसमें लड़ना है तो करना तो पड़ेगा ही, तो मेरे हिसाब से तो भैया कर लो, हो जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं होगा। बात समझ में आ गया? तो पेपर डिफिकल्ट होगा कि इजी होगा, बात क्लियर हो गया। तो अब ज्यादा और कुछ नहीं बोलना, बस इतना ही बोल रहा हूं, ऑल द बेस्ट, अच्छे से करो। किंतु मेरा बात मानना, पाँच से छह ठो previous year question plus MTP मिला के प्रैक्टिस करके जाना, लिख के जाना भैया, नहीं लिख के जाओगे तो आपको exam में दिक्कत होगा, फिर भैया क्लियर नहीं होता तो बहुत मुझे बुरा लगता है आप लोगों के लिए। चलो मैं अब मैं मैं तो एकदम पॉजिटिव हूं कि आप ये कर ही लोगे, मेरे को पूरा भरोसा, अभी बहुत टाइम है, आप कर ही लोगे। All the best, all the best, all the best for exam. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लें, और ये वीडियो अपने सारे दोस्तों तक पहुंचा दो, so that they also know कि इस बार का पेपर कैसा आ रहा है, कहीं वो पीछे नहीं रह जाए। ठीक है, चलो ऑल द बेस्ट, शेयर करना सारे जगह पर, इसको आंख के जैसे फैला देना। ठीक है, और कोई भी डाउट हो, मतलब पढ़ाई को लेके या स्ट्रेटेजी को लेके, प्लानिंग को लेके, कोई भी चीज डाउट हो, प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं जरूर आपको हेल्प करने का कोशिश करूँगा। चलो thank you so much, all the best, bye bye. और हाँ, अच्छे से exam देना, और exam का क्या रिजल्ट आया ये भी मेरे को बताना। All the best.